हम कई रोज से देख रहे हैं, तुमारी जुबाबे कोई बात आ रही है फिर रुक रही है, कौन सी बात है जिससे आप बीडा में हैं, जिससे आप दर्द है, उस बात को मैं बताएए, किस बात से आप परिशान है, बेटा गोफी चन्द, मैं तुझे सारी बातों को बताना च क्या जो मैं तुझसे बात कहूंगी तुमेरी बातों को मानेगा गोपी चन बिल्कुल मानूगा मेरी बात सुनिये कहिए खोल के बता देरी माता क्यूं याँख्या मैं नीर तेरे क्यूं याँख्या मैं नीर काड़ जा फटे से तेरी मात का लेकिन बिना बताए हमें कैसे मालूम होगी कि आप कौनची पीडा में हैं कौनचे दर्द में हैं आप हमारी बात सुनिये कहिए खोल के बता देरी माता क्यूं याँख्या मैं नीर काड़ जा फटे से तेरी मात का खोल के बता देरी माता क्यूं याँख्या मनीर तेरे क्यूं याँख्या मनीर काड़ जा फटे से तेरी मात का अरी क्यूं या ख्या मैं या सूरी आगे क्यूं या ख्या मैं या सूरी आगे दर्द भर तेरी पानी मैं मुहते बोल लिकड़ता को न्या मा तेरी परशानी मैं करके त्रधन पहुच्यारी माता बीती हुई कानी मैं करके याद पुरानी रोई विद्वा हुई जवानी मैं पीती ने बुला तेरी माता दिल मैं धर्ले दीर माता दिल मैं धर्ले दीर कामे नहीं ये मेरे हात का खोल के बता दिल माता क्यों याद ज्यामनी री तेरे क्यों याद ज्यामनी री वाल ज्यापटे से तेरी मात का परमादनिय हमारे बड़े परमादनिय हमारे बड़े चाहिए अच्छे मित्र हैं हमारे भाई काडू रावर जी मुननवास से जिनने कई सुर्पे पहले सम्मान किया और अपनी मा को समझाता है कि मरना जीना लाभानी यस अप्यस यह इंसान के हाथ बात नहीं होती यह तो परमपिता परमात्मा के हाथ बात उत्तु इंसान तो केवल करम कर सकता है फर वो भगवान देता है सजनों दूसरी बात के माधन से अपनी मा मैनवांति को वो गोपितन क्या सम्झाते क्या बता दिया जीवन मरन लाभानी मा जीवन मरन लाभानी यस अप्यस खेलेवी दाता के अच्छी तरिया जानू बेटा ये तस्तूर है दाता के अरी के दर्सन करना चारी आजे के दर्सन करना चारी आजे खात भरत्री भाता के भर चाती पैं हात लाले आ देश कठिन तेरी माता के आजे तू सुना तेरी माता ये अपने दिल की पीर सारी अपने दिल की पीर जाने राखिये मेरी बात का वर के बता दे बाता क्यों या क्या मनीर तेरे क्यों या क्या मनीर पाल जा पते से तेरे माता आप एक बार आदेश करिए हम आपके पुत्र हैं जैसा चाहोगे वैसा आपका काम होगा आप पहीए लेकिन बेटा गोपी चन्द अरे कि चांदनी रात में बरसात बुरी लगती है जब घर में हो लाज तो बारात बुरी लगती है और जूटे अपसानों से दिल नहीं बढ़ता बेटा गोपी चन्द जब इस दिल में हो दर्द तो हर बात बुरी लगती है आज मैं तुष्द से कुछ कहना तो चाती हो लेकिन पता नहीं मेरे कदम पीछे को धटते जा रहे हैं तुष्द से कुछ कह नहीं पा रहे लेकिन आप हमारी बात को हलके में ले रही हैं आपको यकीन नहीं है हमारे उपर आप आदेश करिए हस्ते हस्ते अपने अपि गर्दन काट करें तुम्हारे चलन अर्पित कर देंगे लेकिन बिना बताए कैसे बात बनेगी बताओंगी गोपी चलन और भांटी जेल नया गाम भाई राजिंदर जी दोसो एक्वन पर इसे सम्मान कर रहे हैं धन्यवाद करते हैं आईए साथियों क्या बताया है आरी बेखटके से कह तेरी माता बेखटके से कह ते माता तेरा हुकम बजाना चाहूं सो तू आभत में पड़ जागा तने खोल बताना चाहूं सो अरी दे आदे सितरे चर्णों मैं दे आदे सितरे चर्णों मैं सीश चड़ाना चाहूं सो गोपी चंद बेटा में तने अमर कराना चाहूं सो पहन ये मिटा तेरी माता आवे है आकीर एक दिन आवे है आकीर खोज मिटे ना तेरे गात का खोल के बता ते माता क्यों या क्या मनीर तेरे क्यों या क्या मनीर खाल जापटे से तेरे मात का आप में साधू बनाना चातिये ना तेरे माता योगी बनाना चाती है हाँ गोपी चन्द मैं तुझी अमर कराना चाती हूं और यह मैं नहीं चाती कि जिस प्रकार से तेरे पिता इस दुन्या को छोड़ करके चले गए एक दिन तू भी संसार को छोड़ करके जाए गोपी चंद नहीं चाती मैं ऐसा लेकिन इंसान तो कर्मोस्यमर होता है और ये करम और भगवान का भजन हम अपने ग्रिस रियून में रहकर भी कर चकते हैं साधू बने कोई जरूर नहीं है कि साधू बन जो जितने भी संत महात्मा बने सभी अमर हुए है ऐसा नहीं है बेट ये बात नहीं है क्योंकि आरी जो आता वो जातरी मता मत ना मन भट कई ये तू योगसाधना करके बेटा अमर सरीर बनई ये तू तेरी बात्या संभव सी लाग मा बात्या संभव सी लाग मन बेद खोल समच मिल जागा हरे राम बैसला कुसक बढ़ोली जाइए तू कुनिस्वर के गालेरी माता खुल जागी तक्दीर तेरी खुल जागी तक्दीर हभी ये निराला बैसला का खुल के बता क्यों या क्या मनीर तेरे क्यों या क्या मनीर बाले जागी पठेसे तेरी मात का